तो अब उसके पर हम डिजाइन करेंगे एक Employee Information Form तो यहाँ पर हम मुफ्तलिप Controls बनाएंगे और उनकी Properties को Set करना शुरू करेंगे तो हम यहाँ से पहले इसको थोड़ा सा जाके Reset कर लेतें ताकि Environment हमारा जिसे पहले था वैसा हो गया तो यहाँ से हम Windows में गए और यहाँ से Reset कर दिया यहाँ पर क्लिक करके यह Reset हो गया ठीक है अब उसके बाद हम ने यहाँ पर क्लिक करके इसको थोड़ा सब्सक्र कर दिया और यहाँ पर जाके Toolbox को हमने Activate कर दिया अब हर फार्म की एक Property होगी बताब हर आइटम की प्रॉपर्टी वी जो पर इस पर दिजाइन करेंगी यह फार्म की प्रॉपर्टी आ रही है यहाँ पर क्लिक करने पर नदर आ रही है यहां से हम इसको रख सकते हैं यहाँ पर इसको आलफा बॉर्टी काडर भर रख सकते हैं यहां Form 1 लिखा वार रहा है तो यह हर इसकी हम हर इटम जो हम इसके बनाइंगे इसके बनाएगे इसके अले Properties होगी ठीक है तो उसके बाद जो है तो उसके बाद यहां पे click करके हमने यहां पे form 1 पे click के इसका नाम हमने change कर दिया इसका नाम रख लिया, employee info, आम रख लिये शर्थ यह है कि without space होना चाहिए और without number होना चाहिए, यहां पे click करेंगे यहां से हम उसके जाएंगे और यहां पर हम इसका नाम रखींगे Caption Text property में हम जो नाम लिखेंगे वो इसके लेबल पर नज़र आएगा Employee Information Application लिख लिए हमने इसके पर यहां पर click करने पर नज़र आ रहा है Employee Information Application Employee Information Application ठीक है यह इसको user को title पर नज़र आएगा जैसे हम इसको यहां से run करेंगे तो यहां पर यह इस तरह से हमें नजर आने लग जाएगा अच्छा उसके बाद हम क्या करेंगे यहां से stop कर देंगे यह stop हो जाएगा अब वहां पर आके हम इसके पर controls बनाएगे जैसे हमने यहां पर लिया label control तो डबल क्लिक किया, यहां से एक लेबल कंट्रोल बन गया, और क्लिक करके हमने यहां पर जाके लेबल पर क्लिक किया, और यहां पर इसका नाम रख लिए, अब इस नेम के जो दो अप्शन्स है, यानि यह यह टेक्स्ट है, यह इसके पर डिस्पले होगा, और यह जो इसका इसका नाम है, ठीक है, अब इसको हमने स्लेट किया यहां से, और स्लेट करके हम यहां पर जाएंगे, और यहां से क्लिक करेंगे, और यहां से क्लिक करेंगे, यहां से इसका फॉंड का साइज हम यहां से क्लिक करेंगे, यहां से क्लिक करेंगे, तो यहां पर इसका फॉंड सा यहां पर आगया हमारा father's name, ठीक है, यह employee का है, तो यहां पर father's name के वज़ा है, हम उसके ले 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 थे designation, तो यहां पर designation उसके caption पर दिखा दिया है, अब इस वाले label का नाम हमने क्या रखना है, यहां पर क्लिक किया, इसका नाम हमने रख दिया, label EMP designation, तो basic DESG नाम रख दिया हमने इसका, आज पर क्लिक करके यहां से ctrl C, ctrl V गया और उठा के हमने यहां पर इस तरह से रख दिया, और यहां पर रख के हमने इसका नाम रख दिया, और इसका नाम रख दिया हमने salary, ठीक है, तो यहां इसका नाम रख दिया, तो यहां पर क्लिक करके टेक्स पर क्लिक क यहाँ पे जाके हमने जाकर दिया salary. ओर इसके उपर हमने एक नाम रख दियाoring, chair आपके लिक में आपके लिख दिया धीया ayam 보ंग इस तरह से लिखा वा गया इसके बाद हमने क्या किया यहां पर इसको रण करके देखा तो हमारी अप्लिकेशन पर यह सारी चीजा भी आ रही थी इस तरह यहां पर इस तरह से लिखावा आ गया, Employee Data Collection और यह हमें यहां पर इस तरह दिखाई दे रहा है, इसके बात हमने क्या किया, यहां पर इसको run करके देखा, तो हमारी application पर यह सारी चीज़ा लिखी भी आ रही थी, इस तरह से, अब हमने इसको stop कर दिया, इसको यहां से stop करने क है, टेक्स बॉक्स के अपर, तो टेक्स बॉक्स में से हमारे पास जो control है, वो single line text box होता है, जो user से input लेने का काम कर रहा होता है, इन सारे functions का हमने select किया, थोड़ सा आगी कर दिया, इसके बाद इस text box को select किया, इसको भी इसके साथ रखने के बाद हमने यहां से click कर दिया, format यहां पर click करके हम इसको आगी करेंगे और इसको यहां पर इस तरह से रख लेते हैं, control c, control v करेंगे, पैस करेंगे, और यहां पर इसको रखनेंगे, इसके बाद यहां पर रखने के बाद हमने इसको control v किया, फिर पैस किया, फिर यहां पर इसको रख दिया, और पर control v किया हमने full name ये इसका नाम होगिया और दूसरे वाले text box का नाम हमने क्या रखना है इसका नाम हमने रख दिया designation text box पर स्लीडी बिटा रहा है वो label और text box में इस तरह एक फर्क बना रहेगा जिससे हमें पता चलता रहेगा यह label है और यह text box है उसके बाद यहां से हमने क्लिक किया salary पर text box salary हमने यह से ले लिया उसके बाद हमने नीचे और command buttons बनाने तो पहले हम आपने code को save कर लेते हैं control shift है save all के तरही एक command button ना आएगे जो command button इसका control होता है इसका काम यह होता है कि आप कोई भी जो भी चीज़ बना रहे हैं दिसे इसको बना दिया इसके आपने submit button submit बना दिया इसके उपर और यहाँ क्लिक करके यहाँ से एक pertama इसको लिख दिया so तो यह exit कर दिया, यह इस तरह से आपको नजर आ रहा है, यह application का interface तयार हो गया, अब उसके बाद आपने क्या करना है, इसके नाम रख लेते हैं, जैसे इसका नाम हमें क्या रखना है, button submit, और इसका नाम हमें क्या रखना है, button exit, तो आज ही class हमने यह देखा कि किस तरह से application के उपर level, text box और command button को बनाते हैं, और उनकी name और उनकी level property को use करते हैं, और उनके font size वगर को कैसे set करते हैं, आप application को हम test करते हैं, यहाँ पर run करेंगे, यह इसका testing mode activate हुए, अब इसमें आप data डाल सकते हैं, और यहाँ पर उसकी salary को भी input कर सकते हैं, यहाँ से उसको submit भी कर सक पे ठीके, यहाँ से समल पर कर दे हैं, और यहाँ से सकूपन भी ठीक है?